मैं विद्या मंदिर आचार्य उमेश कुमार पांडे आप सभी लोगों का आज इस वीडियो के माध्यम से, जिसमें पूर्वानुमानित परीक्षा 2023-24 की परीक्षाएँ जो विद्या मंदिर में संचालित हो रही हैं, कक्षा बारहवीं जीव विज्ञान की यह परीक्षा जो हुई है, उसी का प्रश्न पत्र आप सभी लोगों की तैयारी के लिए मैंने जो है प्रस्तुत आज करने जा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस प्रश्न पत्र को तैयार करके आप किसी भी जो है स्कूल के ही क्यों ना विद्यार्थी रहे हो, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद से अगर आप जुड़े हैं तो यह प्रश्न पत्र आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए देखिए, इंस्ट्रक्शन बिल्कुल वही सेम है जैसे सारे पेपर में आपको करना है। यहाँ पर बहुविकल्पी प्रश्न जो आप लोगों को मिलेंगे उनकी संख्या चार ही है। तो स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि विविपेरी जो कंडीशन होती है ये मेनली फाउंड इन, कहाँ पर ये कंडीशन मिलती है। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, आप लोग उत्तर जरूर लगाएँ और कमेंट बॉक्स में उत्तर बताने का कोशिश जो है प्रयास कीजिए। दूसरा क्वेश्चन आर्टिफिशियल प्लाज्मिड इस आपके कोर्स में प्लाज्मिड है, इसको अच्छे से तैयार करके जाइएगा एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। इसी तरह से आप लोगों ने पढ़ रखा होगा प्लाज्मिड के बारे में, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर आप लोग अच्छे से तैयार कीजिएगा, क्वेश्चन जरूर आएगा। लिखा है यहाँ पर एल्कोपर जो कि मेडिसिन है is use to treatment which disease. देखिए कौन सी बीमारी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, एस्कैरिएसिस है, टेनिएसिस है, अमीबिएसिस है, या इनमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है, तो ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन जो आखिरी क्वेश्चन यहाँ पर डी है, तो the component of pills. देखिए कई तरह के आप लोगों ने कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस पढ़े थे, कॉन्ट्रासेप्टिव जो है दवाइयाँ पढ़ी थी, तो उसी का ही ये क्वेश्चन है। आप लोग रिप्रोडक्टिव हेल्थ में भी इस चैप्टर के जो क्वेश्चंस हैं वो अच्छे से तैयार कर सकते हैं। अगर आप लोग बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं तो जल्द ही हर एक चैप्टर की वीडियो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसको मैंने आसान भाषा में बना के तैयार कर रखा है, जल्द ही अपलोड करने वाला हूं। उम्मीद करता हूं उसका प्रश्न पत्र भी आप लोग सॉल्व करते चलेंगे। तैयारी अगर बायोलॉजी की, आ, मैं स्वयं एक लेक्चरर हूं बायोलॉजी का, तो आप लोग तैयारी बायोलॉजी से रिलेटेड मैं 99% की पूरी कराऊंगा, इसकी जो है मुझे पूर्ण जो है आशा है और उम्मीद करता हूँ आप लोग तैयारी अच्छे से करोगे। अब देखिए क्या है निश्चित उत्तर यानी कि डेफिनेट आंसर टाइप क्वेश्चन जो दिए गए हैं। क्वेश्चन संख्या जो यहाँ पर टू है क्वेश्चन नंबर, तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया who first tested double fertilization. देखिए डबल फर्टिलाइजेशन जो सबसे पहले बताया था वो किसने बताया था, तो नवाशिन, शायद नाम आपको याद आ रहा हो तो नवाशिन थे। दूसरा question write the name of start codon. देखिए स्टार्ट और इनिशिएशन कोडान ट्रांस, इस तरह के कोडान आप लोगों ने पढ़े थे जेनेटिक कोड में, तो तैयार कर लीजिए, जरूर आने वाला है जेनेटिक कोड से रिलेटेड क्वेश्चन। अगला question write the name of two antibody, anti जो है बॉडीज़ के नाम आप लोग, यहाँ पर एंटीबॉडी नहीं होगा, यहाँ पर एंटीबायोटिक्स होना चाहिए, तो प्रतिजैविकों के नाम बताने आप लोगों को। <clears throat> अगला जो क्वेश्चन है डी यहाँ पर दिया गया है, from which species of bacteria did Nathanson and Smith obtain Hind third restriction nuclease enzyme. तो ये भी आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा होगा। मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस या फिर बायोटेक्नोलॉजी में इसका आंसर आप लोगों को मिल जाना चाहिए। जीवाणु से माइक्रोब्स में भी ये चैप्टर मतलब ये क्वेश्चन हो सकता है।
अगला क्वेश्चन जो दिया गया है अंगा में ई में on which date World Environment Day celebrated every year, what is purpose and write it. तो आप लोगों को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जरूर पढ़ के जाना है, अच्छे से तैयार करके जाना है, एक दिवस तो जरूर आप लोगों से पूछेगा। उसी तरह अब देखते हैं अगला question, very short answer type question. यहाँ पर पहला क्वेश्चन है व्हाट इज एक अपरेटस होता क्या है, इसके बारे में आप लोग लिखिए। दूसरा question write the name of two disease cause by sex link inheritance. देखिए दो डिजीज के बारे में लिखना है, वो भी सेक्स लिंक इनहेरिटेंस से जुड़ी होनी चाहिए। तो सेक्स लिंक इनहेरिटेंस से जुड़ी हुई डिजीज आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, कलर ब्लाइंडनेस है, और दूसरी जो हीमोफीलिया के बारे में आप लोगों को पढ़ रखा होगा, सिकल सेल एनीमिया पढ़ रखा होगा, किसी के बारे में आप लोग बता सकते हैं। दो पूछी गई हैं तो दो अच्छे से तैयार करके जाइएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है which diagnostic technique was use to identify AIDS. तो एलिसा नाम का टेस्ट आप लोगों ने सुन रखा होगा, उसी को हम लोग यहाँ पर आंसर के तौर पे लिखना है। प्लाज्मिड क्या होता है और इसके दो यूजेस लिखने हैं। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लाज्मिड जरूर पढ़ के जाइए। उसके बाद write the name of first national park to be establish in India. देखिए 1936 में आप लोगों ने पढ़ा रखा होगा हेले नेशनल पार्क, जिसका नाम बदल के बाद में हो गया था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, प्रस्तावित है। अगला नाम भी शायद इसका राम गंगा नेशनल पार्क है, इसको भी आप लोग जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अब देखिए शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में देख लेते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंस ऑफ एंडोस्पर्म के बारे में पूछा गया है। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है व्हाट इज इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता क्या है, और इसके बारे में सूटेबल डायग्राम या एग्जाम्पल को समझाते हुए आप लोगों को समझाना है। Write short note on the immunization. Immunization program होता है जिसके अंतर्गत इम्यूनिटी जो है तैयार की जाती है, एंटीबॉडी को बनाने में हेल्प करती है। Describe the tools of genetic engineering. देखिए टूल्स एंड टेक्निक आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, जेनेटिक इंजीनियरिंग, बायोरिएक्टर वगैरह सब कुछ आप लोग इसमें समझा सकते हैं। तो टूल्स के बारे में लिखना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है निम्नलिखित की परिभाषा आप लोग डिफाइन द टर्म्स. तो पहला है यहाँ पर कंपटीशन क्या होता है, म्यूचुअलिज्म क्या होता है। देखिए म्यूचुअलिज्म जब आप लोग बताओगे तो ये सिम्बायोसिस रिलेशनशिप में आप लोगों ने पढ़ रखा होगा म्यूचुअलिज्म, ठीक है, उसमें आप लोग अच्छे से बता सकते हो। कंपटीशन दो तरह के, इंट्रा स्पेसिफिक हो सकता है और एक्स्ट्रा, इंट्रा और इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन आप लोग जरूर पढ़ के जाइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर आएगा। अगला क्वेश्चन है what is the write a short note on the hot spot. देखिए हॉट स्पॉट जरूर पढ़िए। Write difference between the endonuclease and exonuclease enzyme, ये भी आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, ये आप लोगों को मिल जाएगा बायोटेक्नोलॉजी वाले चैप्टर में। Write the causes of remedies of the elephantiasis disease. देखिए एलिफेंटियासिस डिजीज जो कि किससे होता है ये आप लोगों को पता होगा, नहीं पता तो आप लोग जरूर पढ़ के जाइए एलिफेंटियासिस डिजीज, या फिर इसी को ही आप लोगों को याद होगा एक और नाम है इसका एलिफेंटियासिस का, अगर आपको याद है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कमेंट करके एलिफेंटियासिस डिजीज़ का दूसरा नाम क्या है। तो फाइलेरियासिस ही इसी का दूसरा नाम है, आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। इसी तरह से दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है write industrial uses of microbes का इंडस्ट्रियल यूजेस आप लोगों को बताना है। इसी तरह से बायोपायरेसी क्या होता है, बायोपेटेंट क्या होता है, ये आप लोग भी तैयार कर लीजिए।
आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें, टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस के बारे में डिफ्रेंशिएट के माध्यम से बताइए। एल्बिनिज्म क्या होता है, डिफाइन करिए इसको। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ धुंधला हो गया, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आप लोगों को। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन के बारे में लिखना, write the main method of family planning. तो फैमिली प्लानिंग के कुछ मेथड्स थे, सर्जिकल मेथड था, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जिसमें आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, टेम्प्रेरी और परमानेंट। तो वैसेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी भी आप लोग इसमें समझा सकते हो, ठीक है। और अथवा करके यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, या तो आप लोग ऊपर वाला नहीं कर सकते हैं पाँच नंबर का, तो आप लोग अथवा वाला कर सकते हैं। यहाँ पर को एक्सटिंक्शंस बताना है या को एक्सटिंक्ट स्पीसीज जो है आप लोग बताना है। और दूसरा है बायोस्फीयर रिजर्व। बायोस्फीयर रिजर्व तो अपने आप ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर पढ़ के जाइएगा। अगला question, who is the father of modern genetics के पितामह कौन कहे जाते हैं? देखिए मॉडर्न जेनेटिक्स और पहले वाले ग्रेगर जॉन मेंडल दोनों में ही काफ़ी अंतर है, तो आप लोग ध्यान से क्वेश्चन समझ के जाइए किसे कहते हैं मॉडर्न जेनेटिक्स के फादर। और describe the law of independent assortment के बारे में आप लोग बताइए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, अगर आपको ये नहीं आता तो आप लोग पैलिंड्रोम्स के बारे में बताइए या फिर रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम को समझाइए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर लास्ट है नाइन्थ वाला, इसमें भी ऑप्शन मिलेगा आप लोगों को। और ऑप्शन यहाँ पर जो मिलने वाला है वो पहला क्वेश्चन राइट एंड से, वो भी बीटी क्रॉप के बारे में आप लोगों को बताना है। बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है। और बीटी का नाम जो फुल फॉर्म होता है, कई बच्चे बायोटेक्नोलॉजी लिख के आते हैं जबकि गलत है। ये एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, इसको ही आप लोगों को समझाना किस तरह की क्रॉप होती है। ट्रांसजेनिक क्रॉप होती है, मॉडिफाइड क्रॉप होती है, आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। अगर नहीं आता तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन दे दिया है, डेंगू बुखार के कारण, लक्षण और उपचार की व्याख्या कीजिए। तो लॉन्ग में आंसर है, उम्मीद करता हूँ आप लोग डेंगू वाला क्वेश्चन ज़्यादा जल्दी से अटेम्प्ट कर लोगे as compare to BT crop. BT crop में कंटेंट आप लोगों को कम मिलेंगे, लेकिन दूसरे वाले क्वेश्चन में ज़्यादा कंटेंट होंगे। Thanks for watching this video.